इसके पिछले वीडियो में React राउटर्स को पढ़े थे। इस वीडियो में React CSS styling को सीखने वाले हैं। कैसे React में CSS को यूज करेंगे ये इस वीडियो में सीखने वाले हैं। ये React CSS styling का डॉक्स है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसी डॉक्स को फॉलो करके React CSS styling को सीखने वाले हैं। React में CSS तीन तरह से लिख सकते हैं। फर्स्ट है Inline Styling, सेकंड है CSS Stylesheet, third है CSS modules. Inline styling में क्या है, जो भी एलिमेंट है उसके अंदर ही आप स्टाइल दे सकते हैं, जैसे HTML में करते थे वैसे ही है, बट थोड़ा सा चेंजेस है। स्टाइल लेंगे, React में करली ब्रैकेट लेंगे और HTML में डबल कोटेड लेते थे या सिंगल कोटेड लेते थे, और उसके अंदर एक और करली ब्रैकेट लेंगे, ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ऑब्जेक्ट बना के CSS का प्रॉपर्टीज लिखेंगे, जैसे बैकग्राउंड कलर है और कलर है, इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसको देखते हैं। जैसे ये है, मैं यहाँ पे एक एच वन लेता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ हेडिंग, ठीक, और इसके अंदर स्टाइल लूँगा, एक करली ब्रैकेट लेना है और इसके अंदर एक और करली ऑब्जेक्ट बना के लिखना होता है। जैसे मेरे को बैकग्राउंड कलर देना है तो बैकग्राउंड कलर जो भी इसमें प्रॉपर्टीज लेंगे वो कैमल केस होना चाहिए। सिंगल कोटेड के अंदर रेड दे दूंगा और फॉन्ट साइज दे दूंगा, फॉन्ट साइज दे दूंगा 12 पिक्सल। तो यहाँ पे देखिए ये ऐसे इसका बैकग्राउंड आ गया। और यहाँ पे पैडिंग थोड़ा देते हैं तो यहाँ से पैडिंग भी दे सकते हैं 12 पिक्सल। तो इस तरीके से ये दिखने लगा। तो यहाँ पे आप Inline Styling इस तरह से लिख सकते हैं। In this first curly bracket is to write JavaScript, इसमें जावास्क्रिप्ट लिखेंगे, एक सेकेंड ऑब्जेक्ट बनाएंगे जिसमें CSS को लिखेंगे इस तरह से। जैसे ये है तो इसको कमेंट करता हूँ और यहाँ पे एक एच वन बनाता हूँ और इसको भी हेडिंग देते हैं, हेडिंग, ठीक। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा const heading equal to curly bracket के अंदर बैकग्राउंड कलर दूंगा, बैकग्राउंड कलर रेड और font size font size ten pixel, और इसको यहाँ पे एक्सेस कर लूँगा। यहाँ पे स्टाइल रहेगा और ये हेडिंग।
तो ये वर्क करेगा। देखिए ऐसे वर्क कर रहा है। यहाँ पे इसका फॉन्ट थर्टी कर देता हूँ, ये देखिए फॉन्ट साइज ऐसे। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और एक नोट है कि CSS प्रॉपर्टी जो है वो कैमल केस में लिखेंगे। यहाँ पे एच टी एम एल में ऐसे यूज करते थे, बट React में इस तरह से यूज करेंगे। Then second है CSS Stylesheet. CSS Stylesheet में क्या होता है कि आप एक सेपरेट फाइल बनाएंगे dot C S S extension use करके और उसको अपने एप्लीकेशन में इंपोर्ट करना है। यहाँ पे एक Stylesheet बनाता हूँ ऐप डॉट सी एस एस करके, यहाँ पे हेडिंग करके लिखता हूँ CSS हेडिंग, और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देता हूँ रेड, और फॉन्ट साइज देता हूँ ट्वेंटी पिक्सल। ये हो गया। और इसको यूज़ करना है तो ऐप डॉट जे एस एक्स में जाएंगे, इसको कमेंट करते हैं और यहाँ पे आर एफ सी जाते हैं और यहाँ पे सबसे पहले इंपोर्ट करेंगे ऐप डॉट सी एस एस, और यहाँ से एच वन लेते हैं और यहाँ पे हेडिंग देते हैं, हेडिंग, और जो क्लास नेम दिए थे ऐप डॉट सी एस एस में जो क्लास नेम दिए थे वो यहाँ पे दे देंगे हेडिंग, और ये वैसे ही वर्क करेगा। ठीक है, ये वर्क कर रहा है। यहाँ पे चेंजेस करूँगा, जैसे फॉन्ट साइज़ नाइन्टी करता हूँ तो इस तरह से दिखेगा। तो C S S Stylesheet का कुछ इस तरीके से यूज कर सकते हैं। C S S Stylesheet use करने का फ़ायदा ये है कि जे एस ऑब्जेक्ट यूज नहीं करना होगा, कैमल केस में नहीं लिखना होगा, और यहाँ पे इंपोर्ट करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तो आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। और CSS Module होता है कि जैसे आपने Stylesheet बनाया, सब क्लास का नेम सेम है, तो वो क्या होता है, नेम कन्फ्लिक्ट हो जाता है। आपको स्पेसिफिक कंपोनेंट में किसी क्लास को यूज़ करना है, वहाँ पे क्लास नेम कन्फ्लिक्ट हो जाता है, उसके लिए CSS Module लाया गया। तो यहाँ पे आपको डॉट मॉड्यूल डॉट सी एस एस का यूज करना होगा, इसका एक्सटेंशन है। जैसे एग्जांपल है index dot module dot C S S, और तो एक ऐसा फाइल बनाएंगे यहाँ पे index dot module dot C S S, ठीक। यहाँ पे बटन क्लास का बनाएंगे, ये इसी कंपोनेंट में ही यूज होगा। यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देंगे ब्लू। और app dot J S X पे जाएंगे और ये ये तो आपका स्टाइल शीट का हो गया। यहाँ पे क्या करेंगे, एक आर एफ सी लेंगे और यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे स्टाइल को, style from index dot module dot C S S. और यहाँ पे एक बटन लेंगे, क्लिक, यहाँ पे क्लास नेम देंगे और क्लास नेम के अंदर स्टाइल और जो आपका क्लास नेम था बटन, ये हो गया बटन। ये वैसे ही अब वर्क करेगा, देखिए ये वर्क कर रहा है। CSS module का इसलिए यूज किया जाता है, स्पेसिफिक कंपोनेंट में CSS लिखना है तो मॉड्यूल डॉट CSS का यूज करेंगे। ये जो बटन क्लास है ये इसी के लिए यूज होगा। आप तीन तरह से React में CSS को लिख सकते हैं। जैसे आपको React में टेलविंड CSS यूज करना है, आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे Vite, Vite J S, Tailwind C S S, इस पे जाएंगे और क्लिक करेंगे। इसका कुछ स्टेप्स होता है, डॉक्स में दे दिया हूँ, आप इजी वे में इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो पहले आपको npm install करना है, then npx tailwind dot init करना है और कॉन्फ़िगर कर देना है, तो ये वर्क करने लगेगा। और आप बूटस्ट्रैप को भी यूज कर सकते हैं, यहाँ पे लिंक करेंगे और यहाँ पे स्क्रिप्ट को लिंक करेंगे। तो ये जो टेलविंड और बूटस्ट्रैप है ये प्रोजेक्ट्स में बहुत बार प्रोजेक्ट्स में यूज करेंगे। तो यहाँ पे मेन ये है कि आप React में स्टाइल CSS Styling तीन तरह से कर सकते हैं, Inline Styling और CSS Styling और CSS मॉड्यूल्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।